अहंकार एक गाव में एक मूर्तिकार रहता था. वो ऐसी मूर्तियां बनाता था, जिन्हें देख कर हर किसी को मूर्तियों के जीवित होने का भ्रह्म हो जाता था. आसपास के सभी गाव में उसकी प्रसिद्ध थी, लोग उसकी मूर्तिकला के कायल थे इसलिए उस मूर्तिकार को अपनी कला पर बड़ा घमंड था जीवन के सफर में एक वक्ता ऐसा भी आया जब उसे लगने लगा कि अब उसकी मृत्यू होने वाली है वह ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाएगा उसे जब लगा कि जल्दी ही उसकी मृत्यू होने वाली है तो वह परेशानी में पढ़ गया यमदूतो को भ्रमित करने के लिए उसने एक योजना बनाई उसने हूबहू अपने जैसी दस मूर्तियां बनाई और खुद उन मूर्तियों के बीच जाकर बैठ गया यमदूत जब उसे लेने आए तो एक जैसी ग्यारह आकृतियों को देख कर दंग रह गये वे पहचान नहीं कर पा रहे थे कि उन मूर्तियों में से असली मनुश्य कौन है वे सोचने लगे अब क्या किया जाए अगर मूर्तिकार के प्राण नहीं ले सके तो स्रिष्टी का नियम तूट जाएगा और सत्य परखने के लिए मूर्तियों को तोड़ा गया तो कला का अपमान हो जाएगा अचानक एक यमदूत को मानव स्वभाव के सबसे बड़े दुर्गुण अहंकार को परखने का विचार आया उसने मूर्तियों को देखते हुए कहा कितनी सुन्दर मूर्तियां बनी है लेकिन मूर्तियों में एक त्रूट है काश मूर्ति बनाने वाला मेरे सामने होता तो मैं उसे बताता मूर्ती बनाने में क्या गलती हुई है। यह सुनकर मूर्तिकार का अहंकार जाग उठा। उसने सोचा, मैंने अपना पूरा जीवन मूर्तियां बनाने में समर्पित कर दिया। भला मेरी मूर्तियों में क्या गलती हो सकती है। वह बोल उठा, कैसी तुरुटी? जट से यमदूत ने उसे पकड़ लिया और कहा, बस, यही गलती कर गए तुम अपने अहंकार में कि बेजान मूर्तियां बोला नहीं करती? सीख, अहंकार ने हमेशा इंसान को परेशानी और दुख के सिवा कुछ नहीं दिया. इश्वर का प्रसाद है, दूख, जब भगवान स्रिष्टी की रचना कर रहे थे, तो उन्होंने जीव को कहा, कि तुम्हें मृत्यू लोग जाना पड़ेगा, मैं स्रिष्टी की रचना करने जा रहा हूँ. ये सुन जीव की आँखों में आँसु आ गए, वो बोला, प्रभू, कुछ तो ऐसा करो कि मैं लोटकर आपके पास ही आऊँ. भगवान को दया आ गई. उन्होंने दो कारे किये जीव के लिए. पहला, संसार की हर चीज में अत्रिप्ती मिला दी, और जीव से कहा, तुझे दुनिया में कुछ भी मिल जाए, परन्तु तु तु त्रिप्त नहीं होगा. त्रिप्ती तभी मिलेगी, जब तु मेरे पास आएगा, और दूसरा सभी के हिस्से में थोड़ा-थोड़ा दूख मिला दिया है, ताकि तु लौट कर मेरे ही पास पहुँचे. इस तरह हर किसी के जीवन में थोड़ा धूख है. जीवन का धूख या विशाद हमें ईश्वर के पास ले जाने के लिए है, लेकिन हम चूख जाते हैं. हमारी समस्या क्या है? कि हर किसी को धूख आता है. हम भागते हैं जियोतिश के पास, अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के पास. कुछ होने वाला नहीं. थोड़ी देर का मानसिक संतोश. बस यदि दुखों से घबराएं नहीं, और ईश्वर का प्रसाद समझ कर आगे बढ़हे, तो बात बन जाती है. यदि हुम ईश्वर से विलग होने के दिनों को याद कर ले, तो बात बन जाती है और जीव दुखों से भी पार हो जाता है. दुख तो ईश्वर का प्रसाद है. दुखों का मतलब है इश्वर का बुलावा है. वो हमें याद कर रहा है. पहले भी ये विशाद और दुक बहुत से संतों के लिए इश्वर प्राप्ति का मार्ग बन चुका है हमें ये बात अच्छे से समझनी चाहिए कि संसार में हर चीज में अत्रिप्ति है और दुक और विशाद इश्वर प्राप्ति का साधन है मन की गुलामी एक बार एक महात्मा बासार से होकर गुजर रहा था रास्ते में एक व्यक्ती खजूर बेच रहा था उस महात्मा के मन में विचार आया कि खजूर लेनी चाहिए उसने अपने मन को समझाया और वहां से चल दिये किन्तु महात्मा पूरी राद भर सो नहीं पाया अगले दिन वह विवश होकर जंगल में गया और जितना बड़ा लकडी का गठर उठा सकता था उसने उठाया उस महात्मा ने अपने मन से कहा कि यदी तुझे खजूर खानी है तो यह बोज उठाना ही पड़ेगा पूरी करके वह शहर पहुचा और उन लकडियों को बेच कर जो पैसे मिले उससे खजूर खरीदने के लिए जंगल में चल दिया खजूर सामने देखकर महात्मा का मन बड़ा प्रसन्न हुआ श्री जी महात्मा ने उन पैसों से खजूर खरीदे लेकिन महात्मा ने अपने मन से कहा कि आज तूने खजूर मांगी है फिर तेरी कोई और इच्छा करेगी कल अच्छे अच्छे कपड़े और स्त्री मांगेगा अगर स्त्री आई तो बाल बच्चे भी होंगे तब तो मैं पूरी तरह से तेरा गुलाम ही हो जाऊंगा सामने से एक मुसाफिर आ रहा था महात्मा ने उस मुसाफिर को बुला कर सारी खजूर उस आदमी को दे दी और खुद को मन का गुलाम बनने से बचा लिया यदि मन का कहना नहीं मानोगे तो इस जीवन का लाब उठाओगे यदि मन की सुनोगे तो मन के गुलाम बन जाओगे कर्मों की सजा भोज के लिए एक व्यक्ति ने एक बार एक बकरे की बली चढ़ाने की तैयारी आरंभ की उसके बेटे बकरे को नदी में स्नान कराने ले गए नहाने की समय बकरा एका एक बड़ी जोर से हसने लगा फिर ततकाल दुहक के आंसू बहाने लगा उसके विचित्र व्यवहार से चकित होकर बेटों ने उससे जब ऐसा करने का कारण जानना चाहा तो बकरे ने कहा कि कारण वह उनके पिता के सामने ही बताएगा व्यक्ति के सामने बकरे ने यह बतलाया कि उसने भी एक बार एक बकरे की बली चढ़ाई थी जिसकी सज्जा वह आज तक पा रहा था तब से 499 जन्मों में उसका गला काटा जा चुका है और अब उसका गले कटने की अंतिम बारी है इस बार उसे एक बुरे कर्म का अंतिम दंड भुगतना था इसलिए वह प्रसन होकर हस रहा था किन्तु वह दूखी होकर इसलिए रोया था कि अगली बार से तुम्हारे भी सिर 500 बार काटे जाएंगे व्यक्ति ने उसकी बात को गंभीरता से लिया और उसके बली की योजना स्थगित कर दी तथा अपने बेटों से उसे पूर्ण संरक्षन की आग्या दी किन्तु बक्रे ने व्यक्ति से कहा कि ऐसा संभव नहीं है क्योंकि कोई भी संरक्षन उसके करमों के पाप को नश्ट नहीं कर सकते कोई भी प्राणी अपने करमों से मुक्त नहीं हो सकता जब बेटे उस बक्रे को लेकर उसे यथोचित स्थान पर पहुँचाने जा रहे थे तभी रास्ते में किनारे एक पेड के शाखा पर नर्म नर्म पत्तों को देख जियों ही बकरे ने अपना सिर उपर किया तभी एक वज्रपात हुआ और पेड के उपर पहाडी पर स्थित एक बड़े चटान के कई टुकडे छिटके एक बड़ा टुकडा उस बकरे के सिर पर इतनी जोर से आ लगा कि पलग जपकते ही उसका सिर धड़ से अलग हो गया चारों कहानियों में एक गहरा संदेश शिपा है जो हमें आत्म ग्यान, अहंकार, मन की गुलामी और कर्मों के फल के बारे में सोचने पर मजबूर करता है पहली कहानी में अहंकार की बात की गई है यह दर्शाता है कि इंसान का घमंड उसे अंत में खुद ही धोखा देता है मुर्टिकार ने अपनी कला पर इतना घमंड किया कि उसने अपने असली स्वरूप को छुपाने की कोशिश की लेकिन यमदूत ने उसके अहंकार को भांप लिया और वह अपने प्राण गमवा बैठा इससे हमें यह सिखने को मिलता है कि अहंकार ने हमेशा इंसान को नुकसान ही पहुँचाया है चाहे हमारी कितनी भी सफलता हो, हमें विनम्र रहना चाहिए क्योंकि घमंड हमें जीवन में दुखों और परिशानियों के सिवा कुछ नहीं देता दूसरी कहानी में दुख को ईश्वर का प्रसाद बताया गया है जब भी हमारे जीवन में विशाद या कष्ट आते हैं, वे हमें ईश्वर की और खींचने का एक साधन होते हैं संसार में कोई भी चीज हमें पूर्ण संतोष नहीं दे सकती यह दुख हमें यह याद दिलाता है कि ईश्वर से मिलने का यही सही समय है अगर हम इस दुख को ईश्वर का प्रसाद समझ कर स्वीकार करेंगे तो हमें आत्मिक शांती मिलेगी और ईश्वर का साननिध्य प्राप्त होगा तीसरी कहानी में मन की गुलामी का जिक्र किया गया है इसमें बताया गया है कि मन के अनुसार चलने से इनसान कभी संतोष प्राप्त नहीं कर पाता महात्मा ने यह समझा कि अगर मन को हर इच्छा पूरी करने की छूट दी गई तो इनसान मन का गुलाम बन जाएगा इसलिए मन को नियंत्रित करना ही सची आजा दी है जो व्यक्ति अपने मन को वश में कर लेता है वही जीवन का असली आनंद उठा पाता है चौथी कहानी कर्मों की सजा के बारे में है इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि हमारे के गए कर्मों का फल अवश्य मिलता है बक्रे ने बताया कि उसके पिछले जीवन के कर्मों के कारण उसे बार-बार मरना पड़ रहा है इंसान अपने कर्मों से कभी नहीं बच सकता चाहे हम अपने कर्मों से भागने की कितनी भी कोशिश करें प्रकृति का नियम अटल है जैसा कर्म करेंगे वैसा ही फल हमें मिलेगा साध संगत जी, आज हम जिन विश्यों पर चर्चा कर रहे हैं वे न केवल हमारे व्यक्तिगत जीवन को, बलकि हमारे आध्यात्मिक जीवन को भी गहराई से प्रभावित करते हैं। अहंकार, दुख, मन की गुलामी और कर्म ये सब ही, हमारे जीवन के वे पहलू हैं जिन से हर व्यक्ति अंजान नहीं है। अहंकार हमें इस भ्रह्म में डाल देता है कि हम सर्वश्रेष्ठ हैं, कि हमारे बिना कुछ संभव नहीं, लेकिन हमें यह समझना चाहिए, कि जब अहंकार जागता है, तब विवेक सो जाता है, इसलिए हमें विनमृता का दामन्था में रहना चाहिए। अहंकार का परित्याग ही सच्चे ज्ञान और आध्यात्मिक्ता का मार्ग प्रशस्थ करता है। दुख जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यह हमें यह याद दिलाने आता है कि यह संसार अस्थाई है और केवल ईश्वर ही शाश्वत हैं। दुख हमें सिखाता है कि सच्ची शांती और त्रिप्ती केवल ईश्वर के चरणों में हैं। हमें दुखों से घबराने की बजाए उन्हें ईश्वर का बुलावा समझ कर उनके पास लोटना चाहिए। मन सबसे बड़ा भ्रमित करने वाला है। अगर हम अपने मन के पीछे भागते रहेंगे तो यह हमें कभी भी चैन से नहीं बैठने देगा। हर रोस नई इच्छाएं और नई आकर्शन हमारे सामने आएंगे। इसलिए मन को नियंत्रित करना आवश्चक है। जो अपने मन का मालिक बन जाता है वही जीवन की सच्ची आजादी का अनुभव कर और अन्त में कर्म। अच्चापत है। अहंकार का त्याक करें, दुख को ईश्वर का प्रसाद माने, मन पर नियंत्रन रखें और सदैव शुभ कर्म करें। यही जीवन की सच्ची साधना है। राधा सोहमी जी।